हैलो एपृरीमंट आज मैं डिस्क्रिच करने वाला है परिस्कृिप्सन के बारे में डॉक्टर की लिखी की द्वारा है एक पर्ची होते है हैं अज हम उस टॉपिक के बारे में बात करेंगे तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो आपको hand written notes मिलेंगे वीडियो के साथ साथ तो आप हमारे चैनल पे बने रहे हैं आप नए हैं तो चैनल को subscribe कर लेना Prescription Prescription क्या होता है दोस्तो Prescription ईजने order written by physician, dentist और any other medical practitioner to the pharmacist to compound or dispense a specific modification for the patient यह क्या होता है कि एक written form होता है physician या dentist या medical practitioner के द्वारा जो pharmacist को दिया जाता है compound कोई भी product को compound or dispense करने के लिए specific medication मतलब medication जो है वो patient को देने के लिए इसके कुछ direction होते हैं for pharmacist to prepare a specific type and quantity of preparation pharmacist prescription देखके वो बता पाता है और बना पाता है specific type of and quantity of preparation कर पाता है अपने drugs की जो डॉक्टर ने पर्ची में लिखी है direction इसमें include रहता है direction for patient किस तरह लेना है mode of administration tablet है तो औरली लेना है injection है तो intravenous लेना है यह सारी बाते लिखी रहती है तो यह फार्मसिस्ट को बतानी रहती है यह सभी detail prescription में दी रहती है अब हम बात करते prescription हम क्यों use करते prescription में जो prescription है generally written in English but latin words और abbreviation are used to save time prescription तो जो होता वो generally written रहता हूँ English के फौं में बट इसमें जो latin word use करते abbreviation जैसे उसे हम क्यों use करते हम अपने time को save करने के लिए जैसे terine dye मतलब three times in a day इसका मतलब यह होता है prescription में तो इसलिए prescription में short form use करते हैं क्योंकि हम अपने time को जल्दी से save कर सके अब types of prescription की बात करते हैं तो दोस्तो prescription दो types के होते हैं एक pre compounding होते हैं एक extemporance होते हैं pre compounding क्या होते हैं जो prescription already prepared होते हैं drugs जो pharmaceutical company से पहले से भी प्रिपेर रहते हैं उसे हम pre compounding drugs बोलते हैं जैसे एक्जामपल cap ciproflexine 500 mg यह पहले से भी बनी रहती हैं लेकिन extemporance किसको बोलते हैं दी फार्मसिस्ट पिर प्रिपेर the medication as a directed by prescriber इसमें फार्मसिस्ट का रोल रहता है फार्मसिस्ट prescription को देख के उसमें कौन सी medication कैसे नहीं हो फार्मसिस्ट के द्वारा जुद दवब अपनाई जाते हैं उसके हम extemporance बोलते हैं दोस्तो अब हम बात कते हैं पार्टस प्रिस्क्रिप्षन के बारे में पार्टस प्रिस्क्रिप्षन हमारा क्या है रीडिंग अंडरस्टेंडिंग और प्रिस्क्रिप्षन एक प्रिस्क्रिप्षन कंसिस्ट हो क्या क्या कंसिस्ट करता है तो प्रिस्क्रिप्षन में आपकी जरूरी चीजे कौन-कौन से होते हैं जैसे सबसे पहले डेट प्रिस डिस्ट्रक्शन, और सिगनेचर एड्रेश और रेजिस्टेशन नंबर और प्रिसक्राइबर रहनी चाहिए हमारे प्रिस्क्रिप्शन में दोस्तो मैं यहां एक sort of एक minute prescription बनाईए आप लोगों को समझाने के लिए आप इसे देख सबते हो जैसे सबसे पहले दोस्तो address address के लिए address के लिए यहां देख सबते हो मैंने address उपर में ABC Nursing Home address phone number यहां name दिया हो age है, sex है, address है और date है तो यह क्या हुआ दोस्तों यह हो गया हमारा हैड ही सूपर इस्क्रिप्शन क्या होता है आरेक्स होता है मैं इसके बारे में भी डिटेल में बताने वाला हूँ इन स्क्रिप्शन में आपकी दवाई लिखी जाती है आप ऐसंघ Nas에 औरर सबिस्क्रिप्शन यह होता है कब लेना है कैसे लेना ल accessing डिपएल इंयोत कि आपको दुबारा ध्युट करना है और साईन और रीकिल यहां पर डोक्टर की रहती है और रिटीशन नंबर भी होता है science signature address registration नंबर और प्रिस्क्राइबर जो प्रिस्क्राइब कर रहा है उनकी details भी होती है prescription तो यह सही फोर्मेट होता है prescription क्या दोस्तो अगर आप इतना भी लिख के आतो prescription के question में तो आपको full marks मिलेंगे दोस्तो अब हम हम बात करते हैं पार्ट सो प्रिस्क्राइबर के बारे में सबसे पर्ले हैडिंग आता है हैडिंग में क्या क्या लिखते हैं date information about patient हम क्यों लिखते हैं क्यूंकि हम identify कर सकी कि कौन से patient का description है फिर हम information about prescriber भी इसमें पताते हैं सुपरिस्क्रिप्शन क्या है सुपरिस्क्रिप्शन और एक सिंबोल से डिनॉट किया जाता है जिसका मतलब यह होता है जुपिटर तहीलिंग आपको जब पूराने इसमें हम information to the pharmacist regarding information लिखते हैं फार्मसिक के लिए कितना मिल देना है कितना देना है काइंटिटी डिससपेंस कितने कॉएंटिटी में हमें डिससपेंस करना है और इसमें हम यह प्रिस्क्राइब करते हैं अब हम बात करते हैं सिगनेचर एंड इंस्ट्रक्शन क्या होता है इसमें जरूरत होती है सिगनेचर प्रिस्क्राइबर की अगर जरूरत पड़े तो पेशेंट के भी सिगनेचर होने चाहिए रिफिल इंस्ट्रक्शन होती है और इस पेशल इंस्ट्रक्शन होती है इफ निडिल कोई जरूर्टी होती हो तो यह बात हुई दोस्तों प्रिस्क्रिप्शन के उसके टा